तो मैं आज आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ Trikonamiti का, जो बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और बहुत ही आसान तरीके से इसको बनाया जा सकता है अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं, इस तरह से बनाते हैं और इस टाइप का कंसेप्ट आपके पास अगर आ जाए तो। तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकार से इसको बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग जानते होंगे कि दोनों साइड में से किसी एक साइड से चलना पड़ता है। तो ये जो है वो बायां साइड है और ये दाहिना साइड, ये राइट है और ये क्या है, लेफ्ट है। तो लेफ्ट एल एच एस से क्या कर चलेंगे, एल एच एस से। आप यहाँ पर नहीं लिखेंगे क्योंकि एग्जाम में इस इधर ही लिखना सही होता है, ठीक है। एल एच एस से, क्लियर। अगर हम एल एच एस से चलते हैं तो हमारे पास क्या क्या है, सो देखिए वन प्लस साइन ए है और वन माइनस साइन ए है, और किसमें है तो रूट में है। तो ऐसे सवालों को सिर्फ हरों का प्रमेयकरण जैसे करते हैं, नाइन्थ क्लास में अगर पढ़े होंगे तो समझते होंगे, नहीं तो समझ लीजिए। हरों का प्रमेयकरण होता है नीचे में जो भी संख्या हो उसमें प्लस लगा करके, और माइनस हो तो प्लस लगा देंगे, और प्लस हो तो माइनस लगा के ऊपर नीचे गुना कर देते हैं। तो यहाँ पर माइनस है तो प्लस लगा करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, one plus sine A, clear. और इसके पश्चात आपका जो तैयार होगा वो इस प्रकार होगा कि वन प्लस साइन ए और one plus sine A double है तो वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्लियर। और बटे में जो है वन माइनस साइन ए और प्लस में वन प्लस साइन ए, यानी कि एक बार घटाव है और एक बार जोड़, तो ये फॉर्मूला बन जाता है। ये जो रूट है, रूट देख रहे हैं वो सभी पर है, तो अलग-अलग भी लिख सकते हैं और एक साथ भी इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर वन का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर आ जाएगा, क्लियर। अब देखेंगे कि यहाँ पर इसका स्क्वायर है तो ये बाहर निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर डबल होने के बाद अगर बाहर निकलना हो तो डबल होगा तो एगो बाहर, एक जो है बाहर निकल सकता है, ठीक है। तो साइन ए जो है वो बाहर निकल चुका है। और नीचे में देख रहे हैं कि एक का स्क्वायर एक ही होगा, क्या होगा, एक ही होगा। और साइन स्क्वायर जो है उसका क्या होगा, साइन स्क्वायर तो एक माइनस साइन स्क्वायर, आप लोग फॉर्मूला जानते होंगे क्या होता है, कॉस स्क्वायर। तो यहाँ पर लिख लेंगे कॉस स्क्वायर है, क्लियर। अब आप देखेंगे कि वन प्लस साइन तो है ही है ऊपर में, इसमें कोई चेंजिंग अब नहीं होने वाला है, और नीचे में कॉस स्क्वायर डबल है, यानी कि कॉस जो है डबल है और रूट में है तो एक बाहर आ जाएगा, कॉस ए हो जाएगा। क्लियर। अब जो है इसके नीचे एक बटा कॉस ए हो सकता है, कैसे इसको भी हम आपको बता रहे हैं, साइन ए बटा कॉस ए। यहाँ देखिए अगर इसका इसका एलसीएम लेते हैं तो कॉस ए और इसमें इससे भाग करेंगे तो एक बार में एक में एक से गुना करेंगे तो ये, और इसमें इससे भाग करेंगे एक बार में एक में साइन से गुना करेंगे, यानी कि इसका लघुत्तम जो ये है तो हम क्या कर दिए उसको और सुलझा दिए, यानी कि जो है पीछे की तरफ कर दिए। इसका इसके बाद ये स्टेप होना चाहिए अगर बटाबर के जोड़ करते हैं तो, तो ये सवाल ही आ गया है, तो ऐसे कर सकते हैं। क्लियर, इस बात को समझे कि नहीं, एक बटा कॉस ए और साइन बटा कॉस ए। क्लियर। अब देखेंगे आप लोग कि आपका वन बाई कॉस क्या होता है, फार्मूला याद होना चाहिए सेक ए। अगर फार्मूला नहीं याद है तो बहुत अच्छा से मैं एक वीडियो बनाया हूँ जिसमें फार्मूला को याद आप आसानी से कर सकते हैं। ये इसमें कोई ट्रिक ब्रिक नहीं है, आपको एक जेन्युइन तरीका से बता बताया हूँ मैं, आप उसको देखेंगे बहुत ही आसान तरीके से कैसे हम एक मेन फार्मूला याद रखेंगे और उससे ही सारे फार्मूला याद हो जाएंगे। क्लियर। कम से कम बारह पंद्रह याद करना होगा, बाकी सौ आपके अपने आप कंप्लीट हो जाएंगे। क्लियर। तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटा कॉस जो है वो सेक हो जाएगा और प्लस में कॉस बटा साइन जो होता है वो क्या होता है, टेन होता है, और यही जो है ऊपर में हमको लाना था। तो ये हो गया क्या, R H S proved. Clear. तो इस तरह से बहुत आसान तरीके से इतना ही छोटा सा क्वेश्चन देता है, बट आपको अगर फार्मूला याद नहीं है तो ये भी नहीं बनेगा। क्लियर। तो इसमें मैं ये तरीका बताया हूँ कि अगर रूट में कोई भी सवाल आए उसको डबल कर देंगे। डबल कैसे, हरों का प्रमेयकरण, अगर माइनस है तो प्लस लगा के, अगर प्लस है तो माइनस लगा करके, और उसके पश्चात उसका मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद उसका जोड़ घटाव जो भी होगा करने के पश्चात आपका आंसर आपके सामने होगा। तो इस तरह से आपको अगर ये क्वेश्चन समझ में आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और इस तरह के वीडियो चाहिए और इस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर अपलोड ऑलरेडी है Trikonamiti का सारा, तो इम्पोर्टेंट जो भी क्वेश्चन होगा आप लोग बहुत आसानी से देख सकते हैं। और हिंदी का subjective question यानी कि क्वेश्चन जो आंसरिंग होता है वो भी है, आप लोग आसानी से देखेंगे और एग्जाम की तैयारी करेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.